अस्वेलाम वालेकुम वैलकम बैक टू था नहीं वीडियो गाइज आज की वीडियो में हम जो है M10 और M19 का फुली कॉंपेरिजन करने वाले हैं जिसमें हम देखें कौन से एरबट्स आपके लिए सबसे ज्यादा बैस्ट हैं अगर आपको कन्फूजन है M10 और M19 में से आपको कौन से एरबट्स भाय करने है तो गाइज इस वीडियो में आपकी सारी कन्फूजन दूर होने वाली है और अगर गाइज आपको यह लग रहा है कि दोनों एरबट्स में सिर्फ और सिर्फ इनके डिजाइन का फरके तो आप बिल्कुल ही घलत सोच रहे हैं क्योंकि इन एरबट्स में साउंड गेमिंग से लेकर काफी जादा यहां पर हमें दोनों एरबट्स पर डिफरेंस देखने को मिलेगा वो सारा डिफरेंस आपको मैं आगए वीडियो में चलके बताऊंगा ठीक है समद्या आपको सिर्फ और सिर्फ पर डिफरेंस देखने को मिलता है बागी सारी चीज़ें दोनों एरबट्स के उपर सेम ही लिखी गई है अब जल्ली से गाइस दोनों एरबट्स को अनबॉक्स करते हैं अब यहां पर इनके साथ आने वाली कुछ एकसेसरी की बात करें तो एम 10 के साथ हमें एक और आपको एक मैनुल देखने को मिल जाएगा तो यहां पे एकसेसरी दोनों यह इरबर्स में सेम आपको देखने को मिलती है जिसमें यह जो है हमारे M10 एरबर्स हैं और यह है M19 गैस यहां पे जो इनका लुक है वो बहुत ही जादा अमेजिंग है फुली यहां पे आपको दोनों ही एरबर्स ब्लैक कलर के देखने को मिल जाएंगे और अगर इनकी मटेरियल की बात करें दोनों ही प्लास्टिक मटेरियल हैं बैक साइड फुल सकते हैं M19 का जो केस है वो थोड़ा सो जो है M10 से बड़ा है और यहां पे जो थिकने से वह हमारे M10 एरबर्स की थोड़ी सी जादा है हमारे M19 एरबर्स की बात करें तो आपको कोई भी बाहर की तरफ पॉइंट देखने को नहीं मिलता बलकर यहां पे एक जो है यह रवर पॉट देखने को मिल जाता है इसके बराबर में आपको लैनियार्ट दी गई है ताकि आप इसको हैंग कर सकें दूसरी सैट पर हमें एक जो है चारजिंग का पॉट देखने को मिल जाएगा इसी के नीचे आपको बटन देखने को मिल जाएगा जिसको अगर आप वन टैप करेंगे आपकी light on हो जाएगी और again one tap पे आप इसको off कर सकते हैं जो के हमारे M10 earbuds के अंदर में देखने को नहीं मिलती वाइस आपने इन दोनों का outer look देख लिया है तो आपको पता चल लिया होगा कि दोनों में outer और look में भी काफी जादा difference है दोनों के air birds की बात करें तो वो भी आपको काफी जादा difference देखने को मिलेंगे यह हमारे M10 earbuds जो के triangular shape में आते हैं और यह हमारे M19 earbuds जो के long stick shape में आते हैं और front पे आपको दोनों ही earbuds के अंदर touch sensor देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको एक microphone देखने को मिल जाता है back side की बात करें यहाँ पे हमें charging points देखने को मिल जाते हैं इसके लावा हमारे M10 earbuds के अंदर आपको right और left की indication भी देखने को मिल जाएगी अब guys दोनों earbuds को case के अंदर लगाते हैं और देखते हैं हमें इसका display कैसा शो होने वाला है तो guys earbuds लगाने के बाद दोनों earbuds का look आप देख सकते हैं कितना जादा premium लग रहा है जो इनका display है वो काफी जादा luxury करता है दोनों में बी लाउड बी प्राउड लिखा हुआ है आपको अलग से गाइज जो है सेपरेट चार्जिंग यहाँ पर शो हो जाएगी right और left earbuds की middle में यहाँ पर आपको केस की charging शो हो जाएगी और after all जो इनका look है वो बहुत ही जादा अमेजिंग है और यहाँ पर यहाँ पर दोनों ही earbuds के specification के बारे में बात करें तो हमारे M10 के अंदर आपको Bluetooth वर्जन 5.1 देखने को मिलेगा M19 के अंदर भी जो है आपको Bluetooth वर्जन 5.1 देखने को मिल जाता है और इसके earbuds के अंदर आपको जो है पचास एमेज का सेल देखने को मिल जाएगा M19 के अंदर आपको जो है पंद्रों सो दो हजार एमेज का पावर पैंक देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर हमारे केस केस को अराम से चार से 5 दफा कर सकता है मारे M19 का केस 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 को 3-4 दफा कर सकता है तो कई आप यहाँ दोनों ही earbuds का कंपेरिशन करते हैं कि इन दोनों से सबसे ज़्यादा best earbuds कौन से है और सबसे पहले sound quality की बात करें M19 के अंदर आपको काफी अच्छा sound और बेस देखने को मिल जाता है इसके वोकल भी काफी अच्छे से काम करते हैं तो यहां पर इसके बेस को अगर रेटिंग देखेंगे तो हंड़िट में से 80% जो इसका बेस काम करता है और आप जो है मीडियम वॉल्यूम के अंदर म्यूजिक को सुनते हैं म्-19 आपके लिए बैस रहेंगे होँए यहां पर काफी अच्छे से हर वॉल्यूम को हर बेस को जो ही कैप्चर करता है और बहुत ही अच्छा जो है आपको म्यूजिक यहां पे इसके अंदर देखने को मिल जाता है कर आप फुल वॉल्यूम के अंदर पसंद करते हैं म्यूज दूसरे नंबर पर अगर इन दोनों एबर्स की गेमिंग कॉलिटी की बात करें तो एम 19 के अंदर आपको अच्छी गेमिंग कॉलिटी देखने को मिल जाती है तो अगर आप पड़ी फ्री फार करने पर यहां पर आपको जो है वन सेकंड की लेटनसी देखने को मिल जाएगी क्योंकि काफी जादा नहीं है अगर आप मीडियम गेमिंग करते हैं तो आपके लिए बैस्ट है क्योंकि इसके अंदर आपको हाफ सेकंड की लेटनसी देखने को मिलेगी जो कि आपको बिल्कुल भी फील नहीं होने वाली और काफी अच्छा बैटर एक्सपीरियंस आपको M10 के अंदर गेमिंग का देखने को मिलेगा यहां पर भी जो है M10 बैस्ट है गेमिंग के अंदर अगर रेटिंग दी जाए तो M10 को जो हम 10-8% दे सकते हैं और M19 को जो हम 10-6% दे सकते हैं इसके लावा गयस अगर यहां पर दोनों ही एरबर्स की कॉलिंग कॉलिटी की बात कर सकते यहें डबल को फॉरवरड कर सकते हैं काल को कट करना है वह ओंडर से कर सकते हैं अगर कर आप किसी को करके और दो में आपको सेम देखने को मिलेका बिलकुल भी कोई मिलता लेकन कॉलिटी की थोड़ी बहुत बैस्ट यहां पर quality देखने जाते है क्योंकि इसमें साउंड कॉलिटी अच्छी है गेमिंग अच्छी है और यहां पर बैटरी पैकप भी आपको इसके अंदर जादा देखने को मिल जाएगा तो यहां पर आज की विनर तो हमारे की टाइम तक लगा के यूज़ करते हैं तो आपको एक बात बता दूरू एक में लगाने के बाद पेंफियल होगा मतलब अगर आप एक गंटा दो घंटे M19 आपको 300 तक की रेंज में देखने को मिल जाएंगे जबकि ओरिजनल M10 आपको 500-600 के देखने को मिल जाएंगे कॉलिटी में डिफरेंस आ सकता है अगर है कम प्रैज में लेंगे अगर आप M10 को 300 वाइब करेंगे तो क्वालिटी में डिफरेंस आएगा भी काफे ज़ाधा प्रॉब्लम आती है और इसके आप 25 तो इसी व्याइससे आता है कि कॉपी वर्जिन रखें कर लेते हैं और आपको अच्छी साउंद क्यूंद कौलिटी और अच्छा के लावा यहां पर आपका कोई भी डाउट करने चाहिए कर सकते हैं और आपको कोई भी क्यूंट कर देना उसको जो है मैं आपको रिपलाय दे दूंगा वीडियो पसंद आई यह तो वीडियो को कर दो कर कर दो कर दो कि दो बादा है